नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं मिस्टर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का एग्जाम में होने वाले दोस्तों इससे रिलेटेड टॉप 40 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस लेकर आया हूं। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा क्वेश्चन किस लेवल के पूछे जाएंगे। इसको आप लोग टेस्ट समझिए, मेरे द्वारा बताने से पहले आंसर आप लोग आंसर दीजिएगा, ठीक है। ये आप लोग का टेस्ट है, आप लोग का जितना आप लोग परिश्रम किए उसका आज फल होने वाला है दोस्तों। ये 40 क्वेश्चन आप लोग मेरे आंसर बताने से पहले बताइएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन पहले जब भी पूछा जाएगा तो एक पैसेज से पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए यहां पर लिखा क्या गया है, read the following passage and answer the question from 1 to 6, ठीक है। यानी निम्नलिखित गद्यांश को पढ़िए और एक से लेकर छह तक के प्रश्नों को उत्तर दीजिए। तो पहला जो क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों क्वेश्चन पैटर्न में वो पैसेज पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए डायरेक्ट क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, हम लोग को टाइम नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन डायरेक्ट आंसर हम लोग बताएंगे, ठीक है। जो ये क्वेश्चन है दोस्तों, language is a wonderful gift given to dash, ठीक है। भाषा डैश को दिया गया एक अद्भुत उपहार है। तो किनको दिया गया दोस्तों? तो याद रखिएगा ये दिया गया मैन को। किनको दिया गया? Language is a wonderful gift, ये पैसेज का फर्स्ट लाइन में लिखा गया है, ठीक है। Language is a wonderful gift given to man, ठीक है। भाषा मनुष्य को दिया गया एक अद्भुत उपहार है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। क्या पूछा गया? When rabbit see an enemy, ठीक है, when rabbit see in an enemy it dash, ठीक है। जब खरगोश दुश्मन को देखता है तो वो क्या करता है दोस्तों? इसका भी आंसर सेकंड लाइन में मिल गया है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा bobs its tail and up and down, ठीक है। याद रखिएगा खरगोश जब दुश्मन को देखता है तो भाग जाता है और उसके घर यानी बिल में, ठीक है, दौड़ते समय इसकी पूंछ क्या होती है? अप डाउन अप डाउन, यानी ऊपर नीचे होती रहती है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन थ्री की ओर। क्वेश्चन थ्री में क्या पूछा गया? ए डैश बार्क्स, तो यहां बार्क मतलब होता है भौंकना, भौंकता कौन है दोस्तों? कुत्ता। तो पैसेज बिना देखे हम लोग आंसर दे देंगे, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 2। क्या हो जाएगा? एक कुत्ता तब भौंकता है जब वो एक स्ट्रेंजर को देखता है, स्ट्रेंजर मींस एक अजनबी को देखता है, तो कुत्ता क्या करता है? भौंकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन फोर की ओर। No animal possesses the gift of dash, ठीक है। किसी एनिमल यानी किसी जानवर के पास ये उपहार नहीं है। तो कौन सा है उपहार नहीं दोस्तों? लैंग्वेज नहीं मिला। लैंग्वेज किसको मिला है? वो इंसान को मिला है, वो मैन को मिला है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। क्वेश्चन 5 आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया? When a bee sees food it dash communicates to other bees by dash, ठीक है। जब मधुमक्खी भोजन देखती है तो अब वो क्या करती है दोस्तों? वो डांस करके कम्युनिकेट करती है, बातचीत करती है। तो डांस कहीं मिल गया? हाँ, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। In the passage the word caution means, इस पैसेज में कॉजन का मतलब क्या होता है? वार्निंग यानी वार्न। ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आप क्वेश्चन नंबर 7 बढ़ते, क्योंकि पैसेज का सारा 6 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन 7 से आपको ग्रामर देखने मिलेंगे, राइटिंग सेक्शन के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 7 में क्या पूछा गया? If I were you I dash not do it, अगर मैं तुम होता तो मैं ऐसा नहीं करता। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? Would is the correct answer. If I were you I wouldn't do it, ठीक है, अगर मैं तुम होता तो मैं ऐसा नहीं करता। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। क्वेश्चन नंबर 8 में देख सकते हैं क्या पूछा गया है, I dash how to swim, तो मुझे नहीं पता कैसे तैरा जाता है। तो आई के साथ क्या लगता है, डज, कभी नहीं लगता है, ठीक है। यहां पर बिना is am are do does helping verb का तो सेंटेंस हो, होगा ही नहीं, ठीक है। यहां पर did not भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा I don't know how to swim, मुझे नहीं पता कैसे तैरा जाता है। I don't know how to cook, मुझे नहीं पता कैसे खाना बनाया जाता है। I don't know how to drive, इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो I don't know, I don't know और how to वाला लगा दीजिएगा, आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। क्वेश्चन नंबर 9 में देख सकते हैं दोस्तों, जब भी सेंटेंस में आपको फोर दिखाई दे, जब भी सेंटेंस में आपको सिंस दिखाई दे तो उसका होता है has been plus have been plus before, याद रखिएगा। यहां पर फोर है या फिर सिंस है तो आप लोग लगाइएगा हैज बीन या have been plus before, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर फोर है, हम लोग हैज बीन have been खोजेंगे तो हैज बीन have been यहां पर ऑप्शन नंबर 2 में मिल गया। और आप सभी पता है सुप्रिया के साथ क्या लगता है, हैज लगता है, आई के साथ हैव लगता है। इस सब चीज देखकर जाइएगा कि हैज किसके साथ लगता है और हैव किसके साथ लगता है, आपका सॉल्व हो जाएगा। चुटकी में आप लोग ग्रामर को भी सॉल्व करके आइएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। Sachin never dash a lie, ये एक सच बात है दोस्तों, जो सचिन है वो कभी भी झूठ नहीं बोलता है। तो सच बात क्या होता है, प्रेजेंट फॉर्म में लिखा जाता है ना, तो याद रखिएगा सचिन नेवर टेल्स। सचिन क्या है दोस्तों, इसके साथ लगता है वी फाइव, याद रखिएगा क्या लगता है वी फाइव। अगर आई रहता है तो टेल होता है, यहां पर सचिन है, नाम है, नाम के साथ, ही के साथ, सी के साथ, इट के साथ, कोई भी सिंगुलर चीज हो आई को छोड़कर, राम सीता गीता काव, सब के साथ वी फाइव लगता है। तो यहां हो जाएगा टेल्स। क्या हो जाएगा दोस्तों, tells is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्वेश्चन नंबर 11, यहां पर थोड़ा सा ध्यान से दीजिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैं बताने वाला हूं, ठीक है। Kavita is dash best girl of her class. जब भी ई एस टी आपको दिखाई दे ना, तो ई एस टी के पहले लगता है दा, याद रखिएगा ई एस टी के पहले क्या लगता है, दा। जैसे I am the tallest boy, ठीक है, I am the tallest boy, greatest. जब भी ई एस टी यानी सुपरलेटिव डिग्री का वर्ड मिल जाए तो आप लोग दा लगा दीजिएगा 100%। जब भी आपको दुनिया का यूनिक चीज जैसे सन, मून, चांद, ये सब चीज दिखाई दे तो द सन, द मून, ठीक है। अगर आपको चारों दिशाओं का नाम दिखाई दे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो आप लोग 100% दा लगा दीजिएगा, ठीक है, चलेगा। नदी का नाम दिखाई दे तो दा लगा दीजिएगा। ओशियन समंदर का नाम दिखाई दे तो आप लोग दा लगा दीजिएगा। म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट का नाम आपको दिखाई दे, गिटार, वायलिन, तो दा लगा दीजिएगा। होली बुक यानी पवित्र किताब जैसे द कुरान, द बाइबल, ठीक है, ये सब लगा दीजिएगा। द भगवत गीता, ठीक है, दा लगाइएगा, ये सब में चलता है, ठीक है। तो दा का यूज मैंने आपको बता दिया कहां कहां लगाना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। क्वेश्चन 12 देख सकते हैं क्या पूछा गया है। पूछा गया कि choose the grammatically correct sentence, grammar रूप से करेक्ट सेंटेंस आपको खोजना है। मेरे हिसाब से पूछिएगा ना तो चारों चारों ऑप्शन गलत है।
क्योंकि हम लोग मानते हैं कि जब भी ग्रामर में सेंटेंस लिखेंगे तो कंप्लीट सेंटेंस के लास्ट में फुल स्टॉप होना बहुत जरूरी है, ठीक है। फुल स्टॉप होना चाहिए, करेक्ट सेंस होना चाहिए, उसी को हम लोग सेंटेंस कहते हैं, ठीक है। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, अगर हम इस सेंटेंस में फुल स्टॉप लगा देना तो ये सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? An apple a day keeps the doctor away. अगर हम लोग डेली एक एप्पल खाते हैं ना तो हम लोग डॉक्टर से दूर हो जाएंगे, यानी डॉक्टर के पास हम लोग जाने का जरूरत नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन 13 की ओर। क्वेश्चन 13 आप लोग देख सकते हैं, I have a friend, ठीक है, I have a friend. तो फ्रेंड क्या है? एक है ना, तो एक के साथ कभी भी क्या लगेगा कि ई आर लगेगा? नहीं लगेगा ना, एक के साथ इज लगता है। क्या लगता है? I have a friend who is a gymnast, ये होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। I have a friend, यहां पर वाज मतलब तो पास्ट ना, यानी वो दोस्त अब नहीं रहा लेकिन दोस्त तो है, इसलिए इज और वाज में से कंफ्यूजन था तो मैंने बता देता हूं दोस्तों, अगर यहां पर हैड होता तो वाज होता, यहां पर हैव है प्रेजेंट में है तो आंसर भी प्रेजेंट में होगा। तो I have a friend who is a famous gymnast, option जो 2 है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सोच समझकर ग्रामर को करेक्ट कीजिएगा, अपना भी सेंस लगाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, I need dash water, तो I need some water, याद रखिएगा I need क्या हो जाएगा? Some water. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन 15 देख लीजिए क्या लिखा गया है। यहां पर बुक है, बुक्स नहीं है। यहां पर देखिए बुक यानी सिंगुलर, सिंगुलर के साथ क्या लगता है दोस्तों? दिस लगता है। तो this book is very helpful, this book is very helpful, ये जो किताब है बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है। अगर यहां पर एस लगा रहता है तो आप लगा देते दीज, ठीक है, क्योंकि दिस का प्लूरल होता है दीज और क्या होता है दैट का दोज, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 16। यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगा दोस्तों जिससे आपका ग्रामर पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखिए Shyam bought a book and dash an ink pot, ink pot पूछा है तो ink pot I N K, तो इंक जो है दोस्तों इसको हम पढ़ेंगे इंक पॉट, पढ़ेंगे ना इंक पॉट। तो ये देखिए ई से स्टार्ट हो रहा है। जब भी अ आ वाला खानदान से रिलेट हो, जब भी प्रोनाउंसिएशन ये जो है अ आ वाला फील करवाए तो उसके साथ आप लगा दीजिएगा एन, क्या लगा दीजिएगा? एन लगा दीजिए। जब प्रोनाउंसिएशन क ख ग घ वाला खानदान से है, जैसे यूजफुल, you देखकर एन मत लगा दीजिए क्योंकि यूजफुल में यू से स्टार्ट होता है, तो ये जो य है वो आता है क ख ग खानदान में, ठीक है। तो जो उच्चारण में क ख ग वाला खानदान से है उसके साथ ए लगाइएगा, और जो उच्चारण में अ आ वाला खानदान से है उसमें एन लगा दीजिएगा। इतना करके जाइएगा तो आपका डिटर्मिनेंट्स खत्म, ठीक है। और दा का यूज तो मैं बता दिया, और ए और एन में फंसना नहीं है। जैसे यूनिक, यूनिक के आगे क्या लगाइएगा? ए एकदम लगाइएगा, एन नहीं लगाना है। यू देखकर यूनिक मत लगाइएगा एन, ठीक है। यू से देखिए यहां पर यूनिक, तो यू से वाई आ रहा है, यो आ रहा है, यो किसमें आता है? क ख ग में आता है, उसमें ए लगाइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। क्वेश्चन 17 में क्या पूछा है कि which one of the following sentence is in active voice. तो एक्टिव वॉइस में कौन सा वर्ड है दोस्तों, ये देखिएगा ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर।
चलिए क्वेश्चन 18 में आपको एक बुद्धि देते हैं, ठीक है। क्या पूछेगा, choose the correct passive voice for the given active voice. ये जो एक्टिव वॉइस दिया गया दोस्तों को बनाना है हम लोग को, कैसे बनाना है, देखिए जो फ्लावर्स है वो आगे आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा दोस्तों, ये जो फ्लावर्स है वो आगे आ जाएगा, ठीक है, याद करिएगा। और क्या हो जाएगा दोस्तों, उसका साथ भी थ्री लगाना मस्ट है, उसका साथ बाय लगाना मस्ट है, यानी ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फ्लावर्स देखिए इसमें एस है तो एस के साथ कभी इज नहीं लगता, आर लगता है, ठीक है। तो flowers are sold by a florist, ठीक है। तो ये फ्लोरिस्ट जो है वो लास्ट में हो जाएगा और फ्लावर्स फर्स्ट में हो जाएगा, और भी थ्री तो रहेगा ही रहेगा और बाय तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। देखिए क्वेश्चन 19 को भी सिखाएंगे, कैसे सिखाते हैं देखिए, रीअरेंज कीजिए, ठीक से अरेंज कीजिए, जंबल है, ठीक है, इधर उधर करके दिया जाएगा या फिर स्लैश करके दिया जाएगा, स्लैश समझते हैं ना, इस तरह करके दिया जाएगा, तो टेंशन नहीं लीजिएगा, इसको रीअरेंज कीजिएगा, ठीक है, और सेंटेंस को अच्छे से सेंटेंस बनाना है। देखिए कैसे, जैसे पहले टुकड़ा दे दिया राइस, उसके बाद द सन, उसके बाद द ईस्ट, ठीक है, उसके बाद ये। तो पहले हम लोग सब्जेक्ट लगाते हैं, सब्जेक्ट क्या लगाते हैं दोस्तों, पहले हम लोग द सन लगाएंगे, क्या लगाएंगे, द सन, उसके बाद क्या लगाएंगे, राइजेस, उसके बाद लगाएंगे in the east and sets in the west. देखिए ईस्ट के आगे में भी दा लगा है ना, मैंने अभी जस्ट बताया था वेस्ट के आगे भी दा, that means क्या बताएं, चारों दिशा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ के पहले दा लगा होना जरूरी है, चाहिए, ठीक है, याद रखिएगा। तो पहले लगाएंगे द सन, तो द सन में क्या आ रहा है दोस्तों, तो द सन में क्यू आ रहा है, तो क्यू यहां मिल गया हमको। उसके बाद लगाएंगे राइजेस, तो राइजेस यानी पी, पी भी आ गया, देखिए द सन राइजेस, उसके बाद आर लगाएंगे इन द ईस्ट, उसके बाद डूबता है किसमें, वेस्ट में। तो ये जो ऑप्शन वन है वो करेक्ट है। The sun rises in the east, सूरज कहां से उगता है दोस्तों, ईस्ट से, यानी पूरब से, and sets in the west, और कहां डूबता है दोस्तों, वेस्ट में, ठीक है, यानी पश्चिम में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। क्वेश्चन ट्वेंटी भी एकदम इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी सॉल्व कीजिए। चलिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए पहले द पुअर, फिर सपोर्ट, फिर आई, फिर एवरीडे, फिर इस तरह लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले सब्जेक्ट लगाएंगे। सब्जेक्ट क्या है दोस्तों, आई, तो आई that means are पहले हो जाएगा, तो आर किसमें पहले, इसी में, इसी को टिक कर दीजिएगा फटाक से, ठीक है, जिसमें आपका पहला ही मिल गया तो वही होगा, तो आई हो गया, उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्यू। क्यू कहां देख सकता है, I support, क्या हो जाएगा, I support the poor every day, I support the poor every day, इसका ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब हम लोग का लिटरेचर पोर्शन यानी बुक वन और बुक टू का क्वेश्चंस पूछा जाएगा। बहुत अच्छे से मैंने तैयारी किया है दोस्तों, बुक वन और बुक टू का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको वीडियोस जो है प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, अच्छे से देखें। कौन कौन बच्चे मेरे सारे वीडियोस देखे कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। वो तो धड़ाधड़ ये सारे आंसर को टिक कर दीजिएगा। देखिए कैसे करेंगे। The story the portrait of a lady is written by, आप सही पता है ये जो पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी है वो किनके द्वारा लिखा गया है, खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। क्या पूछा गया है, what was hard to believe about Khushwant Singh grandmother. Khushwant Singh जो है अपने ग्रैंडमदर के बारे में क्या चीज बिलीव नहीं कर पाते थे।
वो कभी बहुत सुंदर थी या कभी जवान थी। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट आंसर होगा, that she had ever been young and pretty. गांव का बूढ़ा लोग तो बोलता है कि तुम्हारा दादी एक नंबर थी पहले, जवान थी, ठीक है, सुंदर थी, लेकिन ये जब देखा है तो ये जो पोता है ना, ये अपने दादी को बूढ़ी देखी, ये थोड़ा सा बेंट यानी झुका हुआ ही देखा है, वो मानता नहीं कि मेरी दादी इतनी जवान थी, इतनी सुंदर थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। क्वेश्चन 23 देख सकते हैं क्या पूछा गया, what used to be the happiest half hour of the day for the grandmother. जो हैप्पीएस्ट हाफ आवर होता था पूरा दिन का ग्रैंड मदर का, वो कौन सा क्षण होता था? वो क्षण होता था जब वो स्पैरोस को खाना खिलाती थी। याद रखिएगा, it was the time when she fed the sparrows. चलिए आप लोग कमेंट बताइएगा स्पैरोस को क्या खिलाती थी, ठीक है, क्वेश्चन आएगा, आप लोग कमेंट जरूर बताइएगा स्पैरोस को दादी क्या खिलाती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन 24 की ओर। What took the place of the village dogs in grandmother's life in the city. देखिए पहले तो गांव में रहती थी और गांव में विलेज डॉग्स को खिलाती थी ना, हाँ या नहीं, गांव में पहले विलेज डॉग्स, लेकिन जब सिटी में शिफ्ट कर गई तो सिटी में विलेज डॉग्स नहीं था, तो उसका जगह कौन लेता है? उसका जगह लेता है स्पैरोस पक्षी यानी गोरैया पक्षी। याद रखिएगा गांव में जब रहती थी तो गांव के विलेज डॉग्स यानी स्ट्रीट डॉग्स को खाना खिलाती थी, लेकिन शहर आने के बाद कोई भी डॉग्स नहीं मिला तो वो स्पैरोस के साथ अपना क्षण बिताती थी, उनको खाना खिलाती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छे से स्टोरी मैंने समझाया, कौन कौन बच्चे देखे आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा कि जो गॉर्डन कुक है, ठीक है, अपना वाइफ के साथ 16 इयर्स स्पेंड करते हैं, क्या सुधारने के लिए, किस स्किल पर काम करते हैं? वो काम करते हैं सी फेयरिंग स्किल सीखने में, ठीक है, समुद्री कौशल सीखने में 16 इयर्स अपने वाइफ के साथ स्पेंड करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन 26 में क्या पूछा गया देख सकते हैं, 200 इयर्स एगो, 200 साल पहले, round the world voyage was made by, 200 साल पहले पूरा समुद्र की यात्रा किसने की थी? याद रखिए कैप्टन जेम्स कुक, ठीक है, कैप्टन जेम्स कुक 200 साल पहले वर्ल्ड वॉयज किया था, समुद्री यात्रा किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्या पूछा गया, what was the name of Gordon Cook's boat. Gordon Cook का जो स्पेशल बोट था उसका नाम था वेब वाकर। ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आप लोग बताइए उसका वेट कितना वजन था और उसकी लंबाई कितनी थी, आप लोग जरूर से जरूर कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। क्वेश्चन 28 आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, Gordon Cook started his journey from dash. तो आपको पता है प्लाईमाउथ इंग्लैंड से अपना जर्नी को स्टार्ट किया था, ठीक है, और केप टाउन तक शांति से पहुंचा था, ठीक है, और लास्ट में आइल एम्स्टर्डम में जाके रुकता है। याद रखिएगा पहले अपना जर्नी को स्टार्ट किया प्लाईमाउथ से, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन 2 हो गया, ठीक है, लेकिन केप टाउन तक शांति से गया और लास्ट में जाके कहां रुका दोस्तों, आइल एम्स्टर्डम एक टापू में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। क्वेश्चन 29 में क्या पूछा गया, the rain according to the poet is the source of dash. ये जो रेन है दोस्तों, ये जो वर्षा होती है वो किसका सोर्स है दोस्तों, वो है जीवन का, ठीक है।
बारिश जो अब भी आती है पृथ्वी में तो वो जीवन प्रदान करती है, लाइफ प्रदान करती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। 30 में क्या पूछे गया, what does the rain do to the nature. Nature के लिए क्या करता है, तो नेचर के लिए क्या करता है, जब भी बारिश होती है दोस्तों वो क्लीन कर देता है नेचर को, पूरा एटमॉस्फेयर को क्लीन कर देता है और सुंदर बना देता है, ठीक है, यानी ब्यूटीफाइज भी करता है। तो ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट आंसर है, बोथ 1 एंड 2। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग 31। 31 में क्या पूछे गया, in the poem the voice of the rain without rain seeds will remain dash. अगर बारिश नहीं होगी तो सीड्स यानी बीज कैसे रहेंगे, वो हिडन का हिडन रह जाएंगे, छिपा का छिपा रह जाएंगे और कभी भी उसका जन्म नहीं होगा, वो अनबर्न हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन 2 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। In which century did Wu Daozi live. Wu Daozi कौन सा सेंचुरी में रहते थे दोस्तों, 8th century में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं 33 की ओर। क्वेश्चन 33 आप लोग देख सकते हैं, Quinton mistress was a dash. Quinton mistress कौन थे दोस्तों, एक ब्लैक स्मिथ का नाम था, ठीक है, याद रखिए ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 34, सैंसुई। सैंसुई का मतलब मैंने जस्ट बताया था दोस्तों, माउंटेन रिवर को कहते हैं सैंसुई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे 35, who was the true owner of the white horse. मैंने बताया दोस्तों ट्रू ऑनर्स यानी व्हाइट हॉर्स यानी सफेद घोड़े का असली मालिक कौन था, वो जॉन बैरो थे, ठीक है। कौन थे, John Barrow is the correct answer, option 1 is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं 36। 36 में क्या पूछा गया देख सकते हैं, at what time did Aram and Murad ride the horse. Aram और मुराद किस समय घोड़े की सवारी करते थे, एकदम भोर में करते थे, एकदम अर्ली मॉर्निंग में करते थे। ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग 37, the address से ये क्वेश्चन पूछा गया है कि Mrs Darling lived at dash. Mrs Darling नहीं है, डॉलिंग है, ठीक है। और डॉलिंग एक नाम एकदम क्या है दोस्तों, डिसऑनेस्ट पर्सन है, ठीक है, डिसऑनेस्ट बेईमान औरत है। और ये किस एड्रेस में रहती है, एड्रेस जो है house number 46 Marconi street, house number 46 Marconi street करके जाइएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे 38। 38 में क्या पूछा गया, who was Mrs Darling. मैंने बताया था दोस्तों ये she was an acquaintance of narrator's mother. Mummy, ये जो नैरेटर का मम्मी है दोस्तों उनका परिचित थी, क्या थी, उनका परिचित थी। ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 39 की ओर। What was the name of the niece of Rama Rao? Rama Rao का नाइस का नाम यानी भतीजी का नाम क्या था, रत्ना, ठीक है, Ratna is the correct answer, याद कर लीजिएगा। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 क्या पूछे गया, the name of the village doctor. ये भी मैंने कराया दोस्तों, रंगाज मैरिज में विलेज डॉक्टर का नाम है गुंडा भट्टा, याद रखिएगा, Gunda Bhatta is the correct answer. आप लोग कमेंट बताइए दोस्तों ये 40 क्वेश्चंस में आप लोग कितना क्वेश्चंस का आंसर जानते थे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको करवा चुका हूं। कंप्लीट सोल्यूशन मिल जाएगा आपको प्लेलिस्ट में, सेट 1 दिया गया, बुक 1 का प्रोज सेक्शन कंप्लीट करवा चुका हूं, पोएट्री सेक्शन को कंबाइन करके टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिया हूं, जो नहीं देखे देख लीजिएगा। स्नैपशॉट बुक यानी बुक 2 का भी अभी जस्ट थोड़ी देर पहले कंप्लीट सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में डाला गया, ठीक है, देख लीजिएगा। आपका तैयारी एकदम चार चांद हो गया। ऑल the best exam में फोड़ के आइएगा दोस्तों, ये मेरी तरफ से शुभ चिंता है दोस्तों, एकदम फोड़ के आना है, डरना नहीं है और नेगेटिव मार्किंग नहीं है। जो आंसर आपको नहीं आता उसका भी आंसर आप लोग कीजिएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाला है। टाइम से पहले 40 क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, सबसे पहले क्या कीजिएगा, अपना रोल नंबर, रोल कोड, ये सबको अच्छे से फिल कीजिएगा। कुछ बच्चे हड़बड़ा के वही सब नहीं करते हैं, बाद में बोलते हैं कि सर मेरा पेंडिंग हो जाएगा, रिजल्ट नहीं आएगा, मैं फेल हो जाऊंगा। इस तरह का हड़बड़ाना नहीं है। सबसे पहले आराम से जाइएगा, शांति से बैठिएगा, एडमिट कार्ड लेके जाना है, दो गो बॉल पॉइंट लेके जाना, पेन, ठीक है, कलम लेके जाना है, जेल पेन नहीं लेके जाना है, ठीक है। आप लोग कलम लेके जाइएगा, वो भी बॉल पेन होना चाहिए, ठीक है। अच्छे से उसको फिल कीजिएगा, रोल नंबर, रोल कोड, अपना नाम को अच्छे से लिखिएगा। नहीं आता है तो खड़ा हो जाइएगा बेंच में, सर से पूछिएगा, ठीक है, लेकिन वहां पर गलती नहीं होना चाहिए। और टाइम से पहले 40 क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व कर देंगे, ठीक है। ये करके आइएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। जिसका भी आंसर आपको नहीं आता उसको भी अटेम्प्ट कीजिएगा, हो सके आपका सही हो जाए, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग बोल के कुछ होता नहीं है। ये कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस है दोस्तों, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। आपको ऑल the best, एकदम एग्जाम में फोड़ के आइए, एकदम तबाही मचा कर आइए। ऑल the best दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।